नमस्कार दोस्तों सौगत है आपका मेरे चैनल पर आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इंटरनेट प्राउजर में नोटपैड को कैसे इंबेड कर सकते हैं देखें मैंने यहां इंबेड कर रखा है जो कि यूजरी एक बुक मार्क है अक्सर ऐसा होता है कि हम जब बें इंटरनेट पर कोई content सेर्च कर रहे हों और हमें उसका कोई text सेव करना हो तो हम या तो search box में जाकर notepad को उठाते हैं या startup menu से लेते हैं और नहीं तो desktop से उठाते हैं इसमें काफी time जाता है और हम frustrated हो जाते हैं आप मेरी बास से जरूर सहमत होंगे देखिए दोस्तों मैंने यहां पर एक button बना रखा है मैं इस पर click करूँगा तो एक editable page उपन होगा जहां पर मैं कुछ भी type कर सकता हूँ चलिए मैं यहां type करता हूँ Hello, this is a text file अब ctrl plus s यह shortcut की से मैं save करूँगा save करते समय file के extension का ध्यान रखना है जो की .txt होना चाहिए .txt windows में text file के लिए default extension है मैं इसका नाम दे रहा हूँ a.txt बस अब इसे save करना है देखिए दोस्तों यह save हो गया है अब आप जब इसे open करेंगे तो क्या पाएंगे कि यह windows के default notepad में open हुआ है इसका अर्थ यह है कि अच्छे से save हो गया है ठीके मित्रों अब मैं समझाता हूँ कि आप इसे browser में कैसे embed करेंगे सबसे पहले मैं यहां से मेरा बनाया हुआ button delete कर देता हूँ अब यहां से मैं एक नया bookmark add करूँगा right click new bookmark जहां पे name लिखा है वहां पर मैं loadpad टाइप कर रहा हूँ ताकि दूढने में असानी हो और location में हमें type करना है data colon text forward slash html comma angular brackets में html space content editable बस अब इसे हमें add कर देना है तो दिखे यहां एक नया button बन गया है notepad नाम से मैं इस पर click करूँगा तो उसी तरह से एक editable window open हो जाएगा देखे है ना easy अब इसे हमें save करूँगा उसी तरह नाम दोगा ab.txt और file का type text file और save तो देखे दूसरा उसी तरह फैसे यह save हो गया है देखे कितना आसान था आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसी तरह computer और technology से संबंदित tips और tricks को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद झाल